आखिर किसने बनाया लॉरेंस बिश्नोई को डॉन? आखिर यूपी में रहने वाले कौन से डॉन के किस गुर्गे ने छात्र नेता लॉरेंस बिश्नोई को कैसे बनाया कुख्यात गैंगस्टर? आखिर आज कहां पर है वो बाहुबली का खासम खास जिसने सिखाया था लॉरेंस बिश्नोई को चलना? आज हम बताएंगे आपको लॉरेंस बिश्नोई के मुख्य तार अंसारी कनेक्शन की सिलसिलेवार कहानी। नमस्कार, मैं हूं हनी शर्मा और आज आप देख रहे हैं the local news की खास पेशकश क्राइम स्टोरी। और आज की क्राइम स्टोरी में हम बात करेंगे आखिर गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई को किसने बनाया कुख्यात गैंगस्टर और लॉरेंस बिश्नोई का यूपी के बड़े बाहुबली से कनेक्शन करवाने वाला गुर्गा आज कहां पर है। दरअसल कहानी की शुरुआत कुछ ऐसे होती है। पंजाब के डीएवी कॉलेज का एक आम स्टूडेंट जिसके पिता प्रदेश के पुलिस विभाग में महज एक कांस्टेबल के पद पर थे। पिता चाहते थे कि बेटा पढ़ लिख कर आईपीएस ऑफिसर बने, अपने गांव का, समाज का और परिवार का नाम रोशन करे, लेकिन बेटे की ख्वाहिश कुछ और ही थी। वो अपराध की दुनिया में अपना नाम बड़ा करना चाहता था, वो अंडरवर्ल्ड डॉन की कुर्सी पर बैठना चाहता था और उसके इस ख्वाब को पूरा करने के लिए उसे जुर्म की डगर पर हाथ पकड़कर चलाया पूर्वांचल के कुख्यात डॉन मुख्तार अंसारी के एक खास गुर्गे ने। मुख्तार अंसारी के इस खास गुर्गे के बारे में भी आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले बात करते हैं लॉरेंस बिश्नोई की। लॉरेंस बिश्नोई की कहानी शुरू होती है साल 2010 से, जब पंजाब के डीएवी कॉलेज में छात्र राजनीति करते हुए उसके खिलाफ छोटे मोटे मामले दर्ज होने लगे थे। लेकिन ये महज शुरुआत ही थी। धीरे धीरे उसके गुनाहों और उस पर दर्ज होने वाले मुकदमों की लिस्ट लंबी होने लगी। आगे चलकर लॉरेंस के ऊपर हत्या के प्रयास, जबरन कब्जे, मारपीट और डकैती जैसी कई मामले दर्ज हुए। धीरे धीरे लॉरेंस बिश्नोई अंडरवर्ल्ड का एक कुख्यात गैंगस्टर बन गया। ऐसा गैंगस्टर जिसका नेटवर्क देश के लगभग पांच राज्यों में फैला है। इन राज्यों में उसके लिए काम करने वाले गुर्गों की संख्या 700 के पार है। अब बात उस शख्स की करेंगे जिसने लॉरेंस बिश्नोई का जुर्म की दुनिया से कनेक्शन करवाया। इस शख्स का नाम था जसविंदर उर्फ Rocky Fazilka. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जसविंदर उर्फ rockey fazilka चंडीगढ़ के जीएसएम कॉलेज का छात्र था और साथ में एक गैंगस्टर भी था। डीएवी कॉलेज में छोटे मोटे क्राइम के मामले में जब लॉरेंस बिश्नोई जेल में बंद था, उसी दौरान उसकी मुलाकात रंजीत सिंह दुपला के जरिए rockey fazilka से हुई। rockey fazilka वो गैंगस्टर था जो पूर्वी यूपी के कुख्यात डॉन मुख्तार अंसारी के लिए काम करता था। जेल में लगातार आने जाने के दौरान जब rockey fazilka ने लॉरेंस बिश्नोई को देखा तो उसे अपने साथ मिलाने का फैसला कर लिया।
इसके बाद धीरे धीरे लॉरेंस की करीबी उससे बढ़ने लगी और rockey fazilka ने लॉरेंस को जुर्म की हर राह पर बेधड़क चलना सिखा दिया। बताया जाता है कि लॉरेंस को गैंगस्टर के तौर पर rockey fazilka ने ही तैयार किया था। 1971 में पंजाब के फिरोजपुर जिले में जन्मे rockey fazilka को प्रयागराज के बिजनेसमैन नंदकिशोर रुंगटा के अपहरण और हत्या के मामले में आरोपी बनाया गया था। हालांकि सबूतों के अभाव में उसे बरी कर दिया गया था। इसके बाद उसका नाम बेंगलुरु के बिजनेसमैन निर्मल कुमार जयपुरिया के अपहरण मामले में भी सामने आया, लेकिन यहां पर भी सबूत ना मिलने की वजह से उसे छोड़ दिया गया। वहीं rockey fazilka ने राजनीति में भी हाथ आजमाए और 2012 के विधानसभा चुनाव में फाजिल्का विधानसभा सीट से पंजाब के भाजपा नेता पूर्व मंत्री सूरजीत जयानी के खिलाफ निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ा। हालांकि उसे हार मिली, लेकिन लगभग चालीस हजार वोट हासिल करके दूसरे स्थान पर रहा। फाजिल्का के खिलाफ उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2016 तक हत्या, हत्या की साजिश और अपहरण जैसे संगीन अपराधों के कुल 22 मामले दर्ज किए गए हैं। 30 अप्रैल 2016 को जब फाजिल्का अपने दोस्त परमपाल को और सुरक्षा कर्मियों के साथ हिमाचल प्रदेश के सोलन से चंडीगढ़ जा रहा था तो उसके ऊपर हमला हुआ। गंभीर हालत में उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वहां पहुंचने से पहले ही उसने दम तोड़ दिया। जिस वक्त ये हमला हुआ, फाजिल्का की सुरक्षा में पंजाब पुलिस के चार जवान तैनात थे। दूसरी ओर वहीं lawrence bishnoi का नाम आज भी कई सनसनीखेज मामलों से जुड़ा है। इनमें सलमान खान को धमकी देना, सिद्धू मूसेवाले की हत्या, सुखदुल सिंह की हत्या, सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या और अब बाबा सिद्दीकी की हत्या जैसे केस में शामिल है। लॉरेंस के खासम खास संपत नेहरा ने साल 2018 में सलमान खान पर हमला करने की कोशिश की थी। हालांकि इस साजिश में वो कामयाब नहीं हो पाया। आपको आज की क्राइम स्टोरी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं और ऐसे ही क्राइम स्टोरीज देखने के लिए बने रहिए the local news के साथ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। शुक्रिया।